तो गुड मॉर्निंग गाइस और Current Affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है देखिए कि जो हमारे जो पर्यावरण मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने किस नाम से मानव हाथी संघर्ष पर राष्ट्रीय Portal लॉन्च किया था? तो आंसर होगा सुरक्षा। फिर किस राज्य सरकार ने इंदिरा वन मितान योजना शुरू की? तो ये शुरू की थी छत्तीसगढ़ सरकार ने। तो इसमें वनवासियों के विकास के लिए कार्य किए जाएंगे इस योजना के अंतर्गत। एक इंदिरा रसोई योजना भी आपने सुनी होगी, वो Rajasthan ने शुरू की थी, जिसमें जरूरतमंद गरीब लोगों को आठ रुपए में भोजन दिया जाता है। फिर एक किस आईआईटी ने स्वदेशी बीज गेंद विकसित किया? तो आईआईटी कानपुर ने। बीज गेंद मतलब सीड बॉल्स, मतलब आपने ये सीड बॉल्स एक जगह डाल दिए तो फिर आपको वहां पे पानी वगैरह खाद वगैरह डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिना गड्ढे खोदे पौधे उग जाएंगे। फिर है विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाते हैं? दस अगस्त को मनाते हैं। इसकी थीम थी बायोफ्यूल्स टुवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। फिर है ट्रैफिक सिग्नल्स पर महिला की आकृति लगाने वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना? तो आंसर होगा मुंबई। फिर है शहरी क्षेत्र में वन भूमि अधिकार प्रमाण पत्र देने वाला पहला राज्य कौन सा बना? तो ये बना छत्तीसगढ़। फिर है making sense of Indian democracy नाम की बुक को किसने लिखा? तो ये लिखा योगेंद्र यादव ने। फिर बताओ भारत में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए कितनी रक्षा वस्तुओं के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया गया? तो आंसर होगा एक सौ एक। रक्षा मंत्री हमारे हैं राजनाथ सिंह जी, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है लखनऊ। फिर है प्रधानमंत्री जी के द्वारा भारत को कचरा मुक्त बनाने के लिए शुरू किए गए विशेष अभियान का नाम बताओ, गंदगी मुक्त भारत। फिर है किस राज्य में देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन पार्क स्थापित किया गया? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। बढ़ते हैं आगे। फिर है टाइम मैगजीन्स की सौ most influential people of 2020 सूची में शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय फिल्म स्टार कौन है? आयुष्मान खुराना है। और वैसे तो इसमें और भी भारतीय हैं, जैसे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई, डॉक्टर रविंद्र गुप्ता और बिल्किस बानो। लेकिन आपसे पूछा जा रहा है एकमात्र भारतीय फिल्म स्टार, तो फिल्म स्टार तो आयुष्मान खुराना ही है। फिर है नो मास्क नो सर्विस अभियान, ये कहाँ पे शुरू हुआ? Rajasthan के जोधपुर में ये शुरू हुआ था। तो एक तरह का जागरूकता अभियान है ये। फिर है वर्ल्ड मैरीटाइम डे, विश्व समुद्री दिवस। देखो ये मनाया जाता है सितंबर के लास्ट थर्सडे को, तो दो हज़ार बीस की बात करेंगे तो ये हमने चौबीस सितंबर को मनाया था। इसकी थीम थी sustainable shipping for a sustainable planet. एक नेशनल मैरीटाइम डे भी होता है, वो हम पाँच अप्रैल को मनाते हैं हर साल। फिर है एसर इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? सोनू सूद बने। ये जो एसर है ना, ये ताइवान की कंपनी है, लैपटॉप आते हैं इसके। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की क्षेत्रीय एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा खुशी चिंदालिया को, गुजरात से है ये।
और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की नेशनल गुडविल एम्बेसडर हैं दिया मिर्जा, जिनका कार्यकाल 2022 तक बढ़ाया गया था। फिर है Punjab and Maharashtra cooperative bank का नया प्रशासक एडमिनिस्ट्रेटर किसे नियुक्त किया गया? ए के दीक्षित को। फिर बताओ लड़ाकू राफेल विमान उड़ाने वाली पहली महिला पायलट कौन बनी? तो आंसर होगा शिवांगी सिंह। फिर है मोक्ष कलश योजना 2020 किस राज्य सरकार ने लॉन्च की थी? Rajasthan सरकार ने। फिर है रेल राज्य मंत्री का निधन हो गया, नाम बताओ उनका। सुरेश अंगड़ी उनका नाम था। फिर है किस राज्य में देश का दूसरा रॉकेट लॉन्च पोर्ट की स्थापना की जाएगी? कहाँ पे? तमिलनाडु के थुत्तुकुड़ी में। और पहला है आपका आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में। मतलब यहाँ से रॉकेट वगैरह लॉन्च किए जाते हैं। बढ़ते हैं आगे। अच्छा तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज करते हैं। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि भारतीय Railway ने हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम बदलकर क्या कर दिया? तो आंसर होगा नेताजी एक्सप्रेस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जिनकी जयंती होती है 23 जनवरी को, और इस बार से हम 23 जनवरी को एक दिवस के रूप में भी मनाना स्टार्ट कर रहे हैं। कौन सा दिवस? पराक्रम दिवस। ये याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा। फिर नीति आयोग के द्वारा जारी नवाचार सूचकांक इनोवेशन इंडेक्स में टॉप पे रहा कर्नाटक। देखो अलग अलग कैटेगरी वाइज है, जैसे कि मेजर स्टेट्स की कैटेगरी में कर्नाटक टॉप पे है, उत्तर पूर्वी और पहाड़ी राज्यों में हिमाचल प्रदेश टॉप पे है और यूनियन टेरिटरीज में दिल्ली टॉप पे है। फिर है राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा वीरेंद्र सिंह राठौड़ को। फिर Manohar Parrikar of the record नाम की बुक को किसने लिखा? वामन सुभा प्रभु ने लिखा है। इसको भी रिलीज किया था गोवा के वर्तमान जो मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत ने। फिर अभी गणतंत्र दिवस रिपब्लिक डे की परेड में शामिल होने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बनेंगी कौन? भावना कांत। तो ये नाम याद रखना। बाकी आयुष मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा गया? एडिशनल चार्जेस, तो आंसर होगा किरण रिजिजू, खेल व युवा मामलों के मंत्री है ये हमारे। एक्चुअली देखो आयुष मंत्री हमारे जो है वो श्रीपद येसो नायक है, लेकिन वो किसी कारणवश हॉस्पिटल में है, तो जब तक वो हॉस्पिटल में है और अपना चार्ज नहीं संभाल लेते, उनका मंत्रालय का काम संभालेंगे किरण रिजिजू। फिर महाराष्ट्र सरकार ने गौरवाड़ा चिड़िया चिड़ियाघर का नाम बदलकर किसके नाम पे किया? तो बाल ठाकरे के नाम पे किया है। ये नागपुर में है चिड़ियाघर। फिर उत्तर प्रदेश के किस शहर में पहली बार स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया? तो झांसी में, झांसी में किया गया। फिर बताओ गुजरात सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या कर दिया? इसका नाम बदलकर कर दिया कमलम। कमल याद रखो, म लगा देना। फिर किस देश के प्रधानमंत्री मार्क रूट समेत पूरे मंत्रिमंडल ने इस्तीफा दे दिया? तो ये नीदरलैंड के प्रधानमंत्री थे। फिर किस राज्य की सरकार ने प्रशिक्षु प्रोत्साहन योजना शुरू की? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। फिर बताओ Rajasthan रॉयल टीम के नए कप्तान किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा संजू सैमसन। ये किसका जगह लेंगे? ऑस्ट्रेलिया के स्टीव स्मिथ की जगह लेंगे। बढ़ते आगे।
तो स्टैटिक क्वेश्चंस देखते हैं। पहला प्रश्न पूछ रहे हैं आपसे, 2020 का एजुत्चन पुरस्कार किसने जीता? तो आंसर होगा पॉल जाचेरिया ने, प्रसिद्ध मलयालम लेखक हैं ये। फिर है केरल सरकार का जेसी डैनियल पुरस्कार किसने जीता? तो आंसर होगा हरिहरन ने, ये मलयालम फिल्म निर्माता हैं। और जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2020 किसने जीता? तो आंसर होगा एस हरेश ने, ये मलयालम लेखक है। और daily current affairs वाले लेक्चर में ये तीनों नाम हमेशा मैं आपको एक साथ बताता हूं, तो इनको याद रखना। फिर है इरडाई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हैदराबाद में। इरडाई मतलब हो गया insurance regulatory and development authority of India, जिसके चेयरमैन है सुभाष चंद्र खूंटिया। और अभी इसकी सदस्य बनी थी एस एन राजेश्वरी, वैसे ये ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की सीएमडी है। फिर है द लास्ट क्वीन नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा चित्रा बनर्जी दिवाकरुनी ने। फिर है your best day is today नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा अनुपम खेर ने लिखा है। वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे ये कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 20 नवंबर को। फिर है वायतन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे मिला? तो आंसर होगा रमेश पोखरियाल निशंक को, जो कि हमारे शिक्षा मंत्री हैं। फिर है Tata literature live life time achievement award 2020 award किसे मिला? तो आंसर होगा रस्किन बॉन्ड को। फिर बताओ वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक ट्रेस 2020 में भारत किस स्थान पर रहा? 77 नंबर पर रहा भारत। इसमें टॉप पे रहा डेनमार्क और सबसे लास्ट में यानी कि 194 नंबर पर रहा नॉर्थ कोरिया, यानी कि रिश्वत का लेन देन सबसे ज्यादा है नॉर्थ कोरिया में। बढ़ते आगे डेज की बात करते हैं। वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे यह हम 2 अप्रैल को मनाते हैं। फिर अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस, इंटरनेशनल माइंस अवेयरनेस डे, ये 4 अप्रैल को मनाया जाता है। राष्ट्रीय समुद्री दिवस, national maritime day of India, ये हम 5 अप्रैल को मनाते हैं। और इसकी थीम थी sustainable shipping for a sustainable planet, स्थायी ग्रह के लिए सतत शिपिंग। अच्छा देखो, ये तो नेशनल मैरीटाइम डे हो गया, एक वर्ल्ड मैरीटाइम डे भी होता है, लेकिन वो फिक्स डे नहीं होता उसका कोई, वो सितंबर के लास्ट थर्सडे को मनाया जाता है वर्ल्ड मैरीटाइम डे। फिर अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस, ये हमने पहली बार मनाया अभी 2020 में 5 अप्रैल को। फिर है इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे, ये 6 अप्रैल को मनाते हैं, और नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं 29 अगस्त को। फिर है वर्ल्ड हेल्थ डे, ये हम मनाते हैं 7 अप्रैल को, और इसकी थीम थी support nurses and midwives. Nurses से एक डे भी होता है इंटरनेशनल नर्स डे, जो 12 मई को मनाते हैं। फिर है विश्व होम्योपैथी दिवस, ये 10 अप्रैल को मनाया जाता है और इसकी थीम थी enhancing the scope of homeopathy in public health. फिर है राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस, नेशनल सेफ मदरहुड डे, ये 11 अप्रैल को मनाया। फिर अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष दिवस यानी international day of human space flight, ये हमने मनाया 12 अप्रैल को। फिर है पहला विश्व चगास दिवस, वर्ल्ड चगास डिजीज डे, पहली बार मनाया हमने 14 अप्रैल को। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइए और देखिए कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।